स्टूडेंट, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम क्लास 11th के स्टूडेंट्स के लिए मैथ्स का पेपर लेकर आ चुके हैं और स्टूडेंट्स आज के इस वीडियो में सभी प्रश्नों के उत्तर आपको मिलने वाले हैं, मींस फुल सॉल्यूशन आज आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो चलिए स्टूडेंट्स आज का ये वीडियो शुरू करते हैं और अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि जब भी हम नेक्स्ट पेपर का वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो बच्चों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे तो सबसे पहले फ्रंट पेज पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। इसके बाद यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं और सबसे पहला प्रश्न है बहुविकल्पीय में से देखिए सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो यहाँ पे चूज़ द करेक्ट आंसर है, सही विकल्प चुनकर आपको यहाँ पे लिखना है। तो बच्चों देखिए यहाँ पे सबसे पहला प्रश्न जो पूछा गया है आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। देखिए एन अव्यय वाले समुच्चय के देखिए उप समुच्चयों की संख्या होगी, तो कितनी संख्या होगी बच्चों? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, यहाँ पे एन वर्ग, एन स्क्वायर यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन देखिए, यदि a is equals to four दिया गया है, a बराबर चार दिया गया है, तब n यहाँ पे देखिए पी ए की वैल्यू आपको बताना है, तो कितनी हो जाएगी बच्चों? टू होगी। यहाँ पे दो आपको लिख देना है, ऑप्शन सेकंड आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद तीसरा देखिए, एक पहिया एक मिनट में 360 परिक्रमण करता है तो उसके द्वारा एक सेकंड में रेडियन कोण की माप है, तो कितनी है बच्चों? 12 pi radian, 12 pi radian, option B आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद फोर्थ देखिए, देखिए five minus seven i, seven iota का संयुग्मी होगा, तो बच्चों कितना होगा यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवन, देखिए करेक्ट आंसर होगा five plus seven i, option third आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद पांचवा देखिए, टू थ्री फोर फाइव सिक्स से तीनों अंकों वाली कितनी संख्याएं बनाई जा सकती हैं? देखिए दो तीन चार पाँच छः यहाँ पे ये संख्या दी गई हैं और इनसे तीन अंकों वाली कितनी संख्या बनाई जा सकती हैं ये आपको यहाँ
हेलो स्टूडेंट्स, पढ़ाई में डाउट आते हैं तो घबराइए मत, सबका सॉल्यूशन है डाउटनट। अगर आप भी किसी सवाल में अटक गए हैं, सॉल्व नहीं हो रहा है, तो आपको बस उस क्वेश्चन का फोटो लेना है और क्रॉप करना है और पाँच सेकंड के अंदर आपको वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE board, UP board, Bihar board, Maharashtra या फिर अदर बोर्ड का हो, चाहे आईआईटी, जेईई, नीट या फिर क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ का हो, सबका जवाब मिलेगा डाउटनट ऐप पर। कोई भी सब्जेक्ट हो जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी, आपके सभी सवालों का जवाब मिलेगा डाउटनट ऐप पर। साथ ही डाउटनट ऐप पर आपको पढ़ाएंगे कोटा की बेस्ट फैकल्टी जैसे GB sir, NJ sir, Akanksha ma'am, Prince sir जैसे टॉप टीचर, यानी कि अब पूरी पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पर। और स्टूडेंट्स तीन करोड़ से ज़्यादा स्टूडेंट्स डाउटनट ऐप के साथ जुड़ चुके हैं, तो आप भी जाइए गूगल प्ले स्टोर से डाउटनट ऐप को डाउनलोड कीजिए।
पे बताना है। तो बच्चों 120 संख्याएं हम इनसे बना सकते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखिए बच्चों यहाँ पे तो इंग्लिश मीडियम में दिए गए हैं। इसके बाद देखिए रिक्त स्थान आ चुके हैं, दूसरा प्रश्न आ गया है, रिक्त स्थानों की पूर्ति आपको करना है, फिल इन दी ब्लैंक्स है। तो सबसे पहला प्रश्न देखिए यहाँ पे, अतिपरवलय की उत्केंद्रता का मान डैश होगा, तो कितना होगा बच्चों यहाँ पे देखिए यहाँ पे इस तरीके से आपको लिख देना है, C is greater than one, ये आपको लिख देना है इस तरीके से। इसके बाद दूसरा देखिए यहाँ पर सबसे पहले तो cos 45 minus A cos into cos 45 minus B minus sine 45 minus A into यहाँ पे देखिए sin 45 minus B। तो बच्चों ये पूरा एक फॉर्मूला है। तो यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला है बच्चों, ये cos A plus B का फॉर्मूला है, cos A plus B आपको यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तीसरा प्रश्न, cos square 45 minus sine 45 का मान है, तो कितना मान है बच्चों यहाँ पे आपको लिखना है one minus under root two upon two, इस प्रकार से आपको लिखना है। एक बार मैं फिर से लिख के बताता हूँ, one upon under root two, one upon minus under root two upon two, नीचे दो लिखा हुआ है। इसके बाद चौथा देखिए, चौथे में आपको लिख देना है बच्चों आई, यहाँ पर सीधा आई आपको लिख देना है। इसके बाद पांचवा जो दिया गया है पांचवे में तीन आपको लिख देना है, यहाँ पर तीन आ जाएगा। इसके बाद देखिए तीसरा प्रश्न आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, सत्य असत्य यहाँ पे आपको बताना है। तो बच्चों सबसे पहला जो दिया गया है ये आपका सत्य हो जाएगा। देखिए डायरेक्ट मैं आपको आंसर बताता हूँ, सेकंड भी यहाँ पर सत्य हो जाएगा और तीसरा यहाँ पे असत्य हो जाएगा। और बच्चों चौथा जो दिया गया है ये आपका सत्य होगा और पांचवा भी आपका सत्य हो जाएगा। मीन्स जो थर्ड वाला है ये बस असत्य होगा, बाकी सब सत्य है। इसके बाद सही जोड़ी आ चुकी है बच्चे, यहाँ पर सही जोड़ी देखिए स्क्रीन पर आपको सही जोड़ी दिख रही होंगी। तो इनको देखिए, सबसे पहले देखिए रिक्त समुच्चय का उदाहरण है, तो इसको आप मिलाएंगे बच्चों यहाँ पे सी से, इससे मिला देना है। इसके बाद जो दूसरा cos to the power four x minus sine to the power four x, इसको आप मिलाएंगे ई से, लास्ट वाले से, कॉस टू एक्स से। इसके बाद तीसरा जो दिया गया है तीसरे को आप मिलाएंगे डी से, पाँच यहाँ पे। इसके बाद चौथा देखिए वेटर शब्द के अक्षरों के समुच्चय में अव्ययों की संख्या, तो इसको आप मिलाएंगे ए से, चार यहाँ पे। इसके बाद जो लास्ट दिया गया है इसको दूसरे से मिला देना है। इस तरीके से आपको ये मैचिंग करना है। इसके बाद बच्चों देखिए आगे एक शब्द या फिर एक वाक्य में आपको यहाँ पे उत्तर लिखना है। तो बच्चों देखिए सबसे पहले टेन टू एक्स को टेन एक्स के पदों में लिखिए। तो कैसे लिखेंगे बच्चों, यहाँ पे देखिए आपको इस तरीके से लिख देना है। स्क्रीन पर मैं लिख रहा हूँ two tan x upon one minus tan x, इतना आपको लिख देना है पहले में। इसके बाद दूसरा देखिए, दूसरे वाले में आपको लिखना है two upon three minus three upon five iota, इस तरीके से आपको लिख देना है।
इसके बाद आता है तीसरा, तो तीसरे बारे में, तीसरे वाले में लिखना है वन माइनस पी ए, इस तरीके से आपको लिख देना है वन माइनस पी ए। इसके बाद बच्चों चौथा आपको दिख रहा होगा, तो चौथे वाले में आपको लिखना है, यहाँ पे देखिए x is equals to sigma F N minus M upon sigma F, इस तरीके से आपको ये पूरा लिख देना है। इसके बाद देखिए लास्ट जो है यहाँ पर पांचवा है, यहाँ पे आपको एक लिख देना है वन। इसके बाद बच्चों आगे के प्रश्न देखिए, तो आगे जो प्रश्न बचे हुए हैं यहाँ पे सिक्स्थ से लेकर देखिए जितने भी प्रश्न आपके बचे हुए हैं, देखिए एक बार देख लेते हैं कितने प्रश्न हैं। टोटल अट्ठाईस प्रश्न होंगे। तो यहाँ पे देखिए बच्चों टोटल छब्बीस प्रश्न हैं, छब्बीस प्रश्न हैं। तो देखिए प्रश्न छः से लेकर छब्बीस तक के सॉल्यूशन के लिए एक अलग से वीडियो आएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope video आप सभी को पसंद आया होगा, और स्टूडेंट्स वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमें सपोर्ट करते रहिए।